नमस्कार, apkaakhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। बिहार की राजनीतिक धरती हिल रही है और आप मानकर चलिए कि राजनीतिक भूकंप आने वाला है और उसके बहुत तेज़ झटके विपक्षी दलों, 27 दलों का जो गठबंधन है उसमें महसूस किए जाएंगे। इधर दो तीन दिन के बीच में कुछ घटनाएं हुई हैं, उन पर नज़र डालिए, उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। आपको कोई ज्योतिषी होने की या रॉकेट साइंटिस्ट होने की ज़रूरत नहीं है। तेरह तारीख की घटना की बात करूं, जो जिस दिन india alliance की बैठक हुई उससे पहले की बात करता हूं। एक जनवरी को राबड़ी देवी, जो बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री हैं और लालू प्रसाद यादव की पत्नी और तेजस्वी यादव की मां हैं, उनका जन्मदिन होता है। nitishkumar इस बार उनके जन्मदिन पर न तो बधाई देने उनको उनके घर गए और न ही सोशल मीडिया के जरिए उनको बधाई दी। तो मुझे एक घटना और याद आ गई, आपको भी याद होगा, लोकसभा चुनाव से पहले रामविलास पासवान केंद्र में मंत्री थे और उनका निधन हो गया। निधन से पहले उनका जन्मदिन था, आखिरी जन्मदिन। पूरी पार्टी के लोगों ने, जेडीयू के और बाकी जितने रामविलास पासवान के और nitishkumar के म्यूचुअल फ्रेंड्स थे, सबने कहा कि एक बार जन्मदिन की बधाई दे दीजिए। रामविलास पासवान अस्पताल में इंतज़ार करते रहे कि नीतीश जी का बधाई का फ़ोन आएगा। nitishkumar ने बधाई का फ़ोन नहीं किया। ये एक संकेत उनको, उन, जब उनको जब कोई फैसला लेना होता है तो इस तरह के संकेत देते हैं। उनका संकेत था कि वो रामविलास पासवान की पार्टी से नाता तोड़ रहे हैं और उन्होंने तोड़ लिया। मालूम भी है उसका क्या नतीजा हुआ। chiragpaswan ने जो है वो उन, उनके साथ क्या किया और उसके बाद उन्होंने chiragpaswan के साथ क्या किया, ये सब जो है अतीत की बातें हो गई, उनको दोहराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन एक बार फिर से इस तरह के संकेत मिलने लगे हैं rjd और जेडीयू के संबंधों को लेकर। ललन सिंह को अध्यक्ष पद से हटाने के बाद से, जब हटाया गया तभी ये स्पष्ट हो गया था कि जेडीयू और rjd के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है। nitishkumar को इस बात की नाराज़गी है, ऐतराज़ है कि ललन सिंह के जरिए rjd ने, यानी लालू प्रसाद यादव ने उनकी पार्टी में दखल देने की कोशिश की, यानी उनकी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के जरिए nitishkumar के खिलाफ ही साजिश करवाने का काम किया लालू प्रसाद यादव ने। तो जाहिर है कि nitishkumar को ये बात अच्छी तो नहीं लग सकती है और उसका नतीजा ये हुआ कि उन्होंने ललन सिंह को अध्यक्ष पद से हटा दिया।
तो एक जनवरी की घटना बताई मैंने आपको। तेरह जनवरी को गांधी मैदान में एक सरकारी कार्यक्रम हुआ, लोगों को नियुक्ति पत्र देने का, शिक्षकों का। उस कार्यक्रम में बोलते हुए, उस कार्यक्रम में मंच पर तेजस्वी यादव भी बैठे हुए थे। और nitish kumar ने कहा कि 2005 में जब मैंने सत्ता संभाली तो प्रदेश में साढ़े बारह परसेंट बच्चे भी स्कूल नहीं जाते थे। ये सीधे सीधे हमला था लालू राबड़ी राज पर कि उस दौरान क्या हुआ, जो पंद्रह साल का लालू राबड़ी राज था उसमें बिहार की क्या हालत थी, शिक्षा की क्या स्थिति थी। तो तेजस्वी यादव की मौजूदगी में rjd की सरकार पर, पूर्व सरकार पर हमला, ये किस बात का संकेत है? अब आते हैं तेरह जनवरी की घटना पर। तेरह जनवरी को ही एक और कार्यक्रम हुआ, वर्चुअल मीटिंग के जरिए india alliance की बैठक हुई। उसमें, उस बैठक में ममता बनर्जी, अखिलेश यादव और एम के स्टालिन, ये तीन लोग नहीं गए, तीन बड़े नेता उसमें शामिल नहीं हुए। इस बैठक में सीताराम येचुरी ने प्रस्ताव रखा कि nitish kumar को इस गठबंधन का कन्वीनर बना दिया जाए, संयोजक बना दिया जाए। लालू प्रसाद यादव ने इसका समर्थन किया। अब आप देखिए कि ये बात वो उस बैठक में, जो पिछली बैठक हुई थी, जो फिजिकल बैठक हुई थी, उसमें भी कह सकते थे, जब ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल ने मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम अध्यक्ष के रूप में प्रस्ताव किया था, तब ये दोनों नेता उस समय ये ये बात उन्होंने नहीं बोली। nitish kumar ने इस बैठक में जब ये प्रस्ताव रखा सीताराम येचुरी और लालू प्रसाद यादव ने, तो कहा कि भाई, और और इन लोगों ने कहा कि भाई nitish kumar का बड़ा योगदान है गठबंधन की सरकार चलाने का और इस गठबंधन को शुरू करने का, क्योंकि जब ये गठबंधन की बातचीत शुरू हुई तो ममता बनर्जी और और जो है अखिलेश यादव तीसरा मोर्चा बनाना चाहते थे, इस गठबंधन में शामिल ही नहीं होना चाहते थे। उन लोगों को मनाया nitish kumar ने। nitish kumar ने कहा कि भाई जब अनुभव की ही बात है तो मुझसे ज़्यादा अनुभवी लालू प्रसाद यादव हैं, उनको कन्वीनर बना देना चाहिए, यानी उन्होंने कन्वीनर बनने से मना कर दिया। अब सवाल ये है कि nitish kumar ने आखिर india alliance का कन्वीनर बनने से मना क्यों कर दिया? इसके लिए वो जान दिए हुए थे, लगातार प्रचार कर रहे थे, उनकी पार्टी प्रचार कर रही थी, उनकी पार्टी तरह तरह से बताने की कोशिश कर रही थी कैसे उनसे ज़्यादा योग्य कोई है ही नहीं इस पद के लिए। और अचानक जब इस पद का प्रस्ताव आया तो उन्होंने मना कर दिया। nitish kumar ने जो जो तर्क दिया, उन्होंने कहा कि इस मुद्दे पर कंसेंसस नहीं है, आम राय नहीं है। तो बड़ी स्पष्ट सी बात है कि सब लोग नहीं चाहते कि वो कन्वीनर भी बने, तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए india alliance में स्थिति क्या है। लेकिन असली वजह ये नहीं है। असली वजह ये है कि पिछली बैठक में जब ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल ने मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम का प्रस्ताव किया और इस बैठक में भी ऐसा कहा जा रहा है, हालांकि इसकी औपचारिक घोषणा नहीं हुई है, कि मल्लिकार्जुन खड़गे को इस गठबंधन का अध्यक्ष बना दिया गया है। तो nitishkumar कन्वीनर तब बनना चाहते थे जब अध्यक्ष के पद की बात ही नहीं थी। तो जो कुछ होता सर्वे सर्वा कन्वीनर ही होता इस india alliance का। लेकिन अब अध्यक्ष बनने के बाद कन्वीनर का, का तो कोई महत्व ही नहीं रह गया। कन्वीनर तो एक तरह से जो है अध्यक्ष का सहायक जैसा, ज़्यादा से ज़्यादा उस भूमिका में उसको देख सकते हैं, इससे ज़्यादा उसकी कोई भूमिका, उसका कोई रोल हो नहीं सकता। तो nitishkumar को मालूम है कि ये उनको एक तरह से अब दोबारा अपमानित करने की कोशिश हो रही है। पहले मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम का प्रस्ताव करके और दूसरी बार जो है उनको अब मल्लिकार्जुन खड़गे को अध्यक्ष बनाने और उनको कन्वीनर बनाने की बात करके, तो उन्होंने संकेत देना शुरू कर दिया है। राबड़ी देवी के जन्मदिन की पर नहीं गए, उनके घर बधाई देने नहीं गए, और उसके अलावा उन्होंने सीटों के गठबंधन को लेकर बड़ा स्पष्ट कर दिया है कि सत्रह से कम पर तो मानेंगे ही नहीं किसी हालत में। अब आप देखिए कि nitishkumar कह रहे हैं कि सत्रह सीटों पर लड़ेंगे, बिहार में लोकसभा की कुल चालीस सीटें हैं। congress पार्टी कह रही है वो दस सीटों पर लड़ेगी, लेफ्ट पार्टीज कह रही कि वो नौ सीटों पर लड़ेंगी, तो उसके बाद बचती हैं सिर्फ चार सीटें, छत्तीस सीटें बढ़ गई, चार सीटें बचती हैं rjd के लिए। तो क्या लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव चालीस में से सिर्फ चार सीटों पर लड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे? nitishkumar का बड़ा स्पष्ट कहना, तर्क उनका सही भी है कि उनके सोलह सिटिंग एमपी हैं, तो वो और पिछले गठबंधन में उनको सत्रह सीटें मिली थी, तो उससे कम पर क्यों लड़ेंगे? वो अपने जो सिटिंग एमपीज हैं उनकी सीट क्यों कुर्बान करेंगे? तो ये nitishkumar का तर्क है। अब उनके सामने विकल्प क्या है? मान लीजिए कि लालू प्रसाद यादव उसको नहीं मानते, congress पार्टी ज़्यादा चिंतित नहीं है, congress पार्टी जो है nitishkumar को अब खुश भी नहीं करना चाहती। congress पार्टी को मालूम है कि बिहार में सीटों का जो तालमेल है उसका अंतिम फैसला लालू प्रसाद यादव करेंगे, nitishkumar नहीं। तो सीटों के बारे में जो फैसला होना है, congress को कितनी सीटें मिलेंगी, इसमें सबसे बड़ी भूमिका लालू प्रसाद यादव की होगी, nitishkumar की नहीं। तो इसलिए nitishkumar को अब उतना खुश करने की कोशिश भी नहीं कर रही है congress पार्टी। और उसके अलावा nitishkumar के सामने लालू प्रसाद यादव को भी पता है, congress को भी पता है कि बहुत ज़्यादा विकल्प नहीं है। अब उनके सामने विकल्प ये है कि वो चुपचाप उस गठबंधन में बने रहें और लालू प्रसाद यादव और congress मिलकर उनको जितनी सीटें दें उतनी सीटें सीटों पर मान जाएं और चुपचाप चुनाव लड़ें। एक विकल्प ये है। ये बात तय है कि उस गठबंधन में रहते हुए उनको सत्रह सीटें नहीं मिलने वाली हैं।
ये ये तय बात है। और दूसरा विकल्प उनके सामने ये है कि लौट कर इधर आएँ, यानी भारतीय जनता पार्टी की ओर एनडीए में लौट कर आएँ। अब एनडीए में लौटने की बहुत बहुत सारी मुश्किलें पैदा हो गई हैं। पहला सबसे बुनियादी सवाल है कि क्या भारतीय जनता पार्टी उनको लेना चाहती है? भारतीय जनता पार्टी उनको लेना चाहेगी, इसमें बहुत शक है। और मान लीजिए कि लेना चाहेगी तो उसकी जो शर्तें होंगी वो पिछली बार की तरह नहीं होंगी। जिस तरह से पिछली बार 2017 में आए थे, जिन शर्तों पर आए थे, उन शर्तों पर अब नहीं आ सकते हैं। तो सरकार में मुख्यमंत्री पद को तो भूल ही जाएं वो, मुख्यमंत्री पद तो उनको नहीं ही मिलने वाला है। मुख्यमंत्री अगर nitish kumar लौटते हैं तो मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी का होगा, इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, उनको लोकसभा की सत्रह सीटें भी नहीं मिलेंगी। उनको मुकाबला करना पड़ेगा अब chiragpaswan से कि chiragpaswan की पार्टी के बराबर सीट मिलेगी या उससे कुछ ज़्यादा सीट मिलेगी, क्योंकि बीजेपी इस बार जो है चालीस में से कम से कम तीस सीटों पर लड़ना चाहती है, तो बाकी दस सीटें बढ़ती हैं बंटवारे के लिए। मान लीजिए दो तीन सीटें और कम कर दे बीजेपी। बीजेपी के दिमाग में जो अभी तक समझ में आता है, बातचीत जितनी सार्वजनिक रूप से सामने है उसको देखकर समझ में आता है, उसके सामने दो हज़ार चौदह का फॉर्मूला है जब वो तेईस सीटों पर जीती थी और गठबंधन की पार्टियां मिलकर जो है वो, वो मिलकर इकतीस सीटें जीती थी कुल चालीस में से। बीजेपी उसी परफॉर्मेंस को दोहराना चाहती है या उसको बेहतर करना चाहती है, और उसको पता है कि nitish kumar की अब वो लोकप्रियता नहीं है जो दो हज़ार उन्नीस में या दो हज़ार सत्रह में थी। तो दो हज़ार उन्नीस में भी मजबूरी में भाजपा ने उनको सत्रह सीटें दी थी, क्योंकि भाजपा दिसंबर दो हज़ार अठारह में तीन राज्यों का चुनाव हार चुकी थी, उस पर बहुत भारी दबाव था। उसके अलावा congress हमलावर थी, राफेल को लेकर, दूसरे मुद्दों को लेकर, किसानों के मुद्दे को लेकर, मध्य प्रदेश में किसानों पर फायरिंग हुई थी, उन सब मुद्दों को लेकर बीजेपी दबाव में थी और उस दबाव में वो नहीं चाहती थी कि बिहार में कोई संकट खड़ा हो, इसलिए बीजेपी सत्रह सीटें देने पर राजी हो गई। वरना दो हज़ार उन्नीस में भी बीजेपी को पता था कि जो सीटें जेडीयू को वो देगी वो मोदी के नाम पर उसके उम्मीदवार जीतेंगे, nitish kumar के नाम पर नहीं। फर्क, बुनियादी फर्क जो आया है दो हज़ार सत्रह दो हज़ार चौबीस में, वो ये है कि अब बिहार में nitish kumar के नाम पर वोट नहीं मिलने वाला है। दो हज़ार उन्नीस में भी मोदी के नाम पर वोट मिला था और दो हज़ार चौबीस में पहले से ज़्यादा, यानी दो हज़ार उन्नीस से ज़्यादा वोट मोदी के नाम पर बिहार में बीजेपी को या जो उसके गठबंधन के साथी दल होंगे उनको मिलेगा।
अब गठबंधन में chiragpaswan तो होंगे ही, सीटों की बात तो छोड़ दीजिए, किसको कितनी मिलेंगी उसकी बात अलग है, लेकिन chiragpaswan के साथ बैठने को nitishkumar कैसे तैयार होंगे? जहर का घूंट पीकर बैठना पड़ेगा। nitishkumar ने chiragpaswan के खिलाफ क्या-क्या नहीं बोला है, और उनको इस बात का मलाल आज भी है कि chiragpaswan की वजह से उनकी पार्टी नंबर 3 की पार्टी हो गई बिहार में 2020 के विधानसभा चुनाव में। इस बात को वो अभी तक भूले नहीं हैं। उनको लगता है कि अगर ऐसा न हुआ होता तो वो आज एनडीए में शायद होते और ज़्यादा बेहतर स्थिति में होते। उनकी स्थिति इसलिए ख़राब हुई कि वो बीजेपी से छोटी पार्टी हो गए, तो बड़ा भाई छोटा भाई हो गया, तो छे-, छोटे भाई के रोल को स्वीकार करने को nitishkumar तैयार नहीं हुए और न-, नाराज़गी दिखाते रहे, नखरे दिखाते रहे, आखिर में छोड़कर गठबंधन चले गए। अब जिस गठबंधन में हैं वहाँ उससे ज़्यादा परेशानी महसूस कर रहे हैं। उनको लग रहा है कि न खुदा ही मिला, न विसाले सनम, न इधर के रहे न उधर के रहे। अब वापसी का रास्ता बड़ा कंटकाकीर्ण है, बड़ा मुश्किल है nitishkumar के लिए। अगर वापस एनडीए में आते हैं तो घटी दरों पर आना पड़ेगा, और जहां हैं वहां रहेंगे तो वहां उनकी कोई दर ही नहीं रह जाएगी। ये, ये उनके सामने दो विकल्प हैं कि या तो चुपचाप अपना रिटायरमेंट स्वीकार करके ये मान लें कि 2024 ही उनका आखिरी चुनाव है और इस गठबंधन में, महागठबंधन जो बिहार का है उसमें बने रहें, या घटी दरों पर लौटकर एनडीए में आएं। जो भी हो, इन दोनों में से जो भी फैसला वो करते हैं, ये आप मानकर चलिए कि आने वाले कुछ ही दिनों में बिहार में राजनीतिक परिवर्तन होने वाला है, राजनीतिक उथल-पुथल होने वाली है। राजनीति के जो समीकरण है, अभी जो गठबंधन बना हुआ है दोनों तरफ, उन दोनों में परिवर्तन आएगा। किस रूप में आएगा, उसके कौन-कौन से विकल्प और क्या हो सकते हैं, ये मैंने आपके सामने बात की। उसमें कुछ नई बातें आ सकती हैं। जब विकल्प में, जब गठबंधन में की बात होती है, तब जब लेन देन की बात होती है, टेबल पर बैठते हैं लोग, तो कुछ चीज़ें बदलती भी हैं। लेकिन बुनियादी जो ढांचा है, जो संभावित नए गठबंधन का, यानी या कहें कि आप पुराने गठबंधन का, एनडीए का, nitishkumar की वापसी के बाद, उसमें बुनियादी चीज़ें नहीं बदलने वाली हैं। एक, nitishkumar की वो हैसियत नहीं रहेगी जो 2017-19 में थी। उनको नीचे उतरकर समझौता करना पड़ेगा, उनको मुख्यमंत्री के पद का त्याग करना पड़ेगा।
और उनको chiragpaswan को बर्दाश्त करना पड़ेगा। ये तीन शर्तें अगर उनको मंजूर हो तो उनकी एनडीए में वापसी संभव हो सकती है। हो जाएगी ये मैं नहीं कह रहा हूँ, मुझे कोई जानकारी नहीं है, लेकिन अगर ऐसा वो करने को तैयार हो जाते हैं तो उनकी वापसी हो सकती है। लेकिन महागठबंधन में बने रहते हैं तो उनको कुछ भी नहीं मिलने वाला है। ये nitishkumar को भी समझ में आ रहा है। अगर वो उस गठबंधन में बने रहे तो उनकी पार्टी समय से पहले टूट जाएगी, उसको टूटने से वो रोक नहीं पाएंगे। वो एनडीए में सिर्फ इसलिए आएंगे इन तीनों शर्तों को मानते हुए कि वो अपनी पार्टी को टूट से बचा सके। तो बिहार में राजनीतिक परिवर्तन, मैंने एक बार कहा था एक वीडियो में कि बिहार की राजनीति में जो है भूकंप आने वाला है, तो अब भी धरती हिल रही है, भूकंप भी आने वाला है, उसके झटके भी महसूस किए जाएंगे। और उसका झटका सबसे बड़ा, अब भी कह रहा हूँ, वो 27 दलों का जो गठबंधन है उसमें महसूस किया जाएगा। राहुल गांधी की जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा है उसका दूसरा चरण शुरू हुआ है और प्रथम ग्रासे मक्षिका पात, वो कहावत है, उसी के अनुसार 14 जनवरी को उनकी यात्रा मणिपुर से शुरू हुई और उसी दिन मुंबई में मिलिंद देवड़ा ने congress पार्टी से इस्तीफा दे दिया। कहा जा रहा है कि ये संभावना है ज़्यादा कि वो एकनाथ शिंदे की शिवसेना में शामिल होने जा रहे हैं। congress पार्टी उन्होंने छोड़ ही दी है और शिंदे सेना की ओर से उनको आश्वासन है टिकट का, अगर बीजेपी साउथ मुंबई की सीट छोड़ने को तैयार हो जाती है तो। तो ये, ये गठबंधन के अंदर क्या होने वाला है, ये शुरुआत जो मुंबई से हुई है वो पटना कब तक पहुंचेगी, इसका इंतज़ार कीजिए। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।